हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे और अपना जीवन आनंद से जी रहे होंगे। तो बच्चों, आज के इस अध्याय में हम पढ़ेंगे वर्ण विचार के बारे में। बच्चों, जब हम कुछ बोलते हैं तो हमारे मुख से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं। इन ध्वनियों को जिन चिन्हों से लिखा जाता है, उन्हें वर्ण कहते हैं। वर्णों को अक्षर भी कहा जाता है। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होते हैं, जिसके खंड नहीं किए जा सकते। वर्णों की सहायता से शब्द की रचना होती है। वर्णों अथवा ध्वनि चिन्हों के सामूहिक रूप को वर्णमाला कहा जाता है। क्या कहते हैं उसे? वर्णमाला। आइए वर्णों के भेद की ओर बढ़ें। तो बच्चों, उच्चारण और प्रयोग के आधार पर वर्णमाला में आए वर्णों को दो भागों में बांटा गया है, स्वर तथा व्यंजन। अब हम पढ़ेंगे स्वर के बारे में। वे ध्वनियाँ जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किसी अन्य वर्ण की सहायता के बिना होता है, उन्हें स्वर कहते हैं। स्वरों का उच्चारण करते समय मुख से श्वास वायु निर्बाध रूप से अर्थात बिना किसी रुकावट के बाहर आती है। हिंदी वर्णमाला में 11 स्वर होते हैं, जो इस प्रकार है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ये है 11 स्वर। और हिंदी में अंग्रेजी के अनेक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। इस कारण अंग्रेजी से आ ध्वनि, आ जिसके ऊपर आगत ध्वनि का चिन्ह होता है, हिंदी में प्रयुक्त होने लगी है। जैसे ऑफिस, कॉलेज, डॉक्टर, बॉल आदि, इनके ऊपर आगत ध्वनि का चिन्ह लगा होता है। इसी तरह री का उच्चारण री की भांति किया जाता है, जैसे ऋषि, ऋण, ऋतु आदि। ये तो थे स्वर। अब हम जानेंगे व्यंजन के बारे में। वे ध्वनियां जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता है, वे व्यंजन कहलाती हैं। अर्थात जब भी हम किसी व्यंजन का उच्चारण करेंगे तो उसमें स्वर की ध्वनि आएगी। सभी व्यंजन स्वर अ की सहायता से बोले जाते हैं। जैसे क का उच्चारण करेंगे हम तो उसमें किसकी ध्वनि आ रही है? अ की ध्वनि साथ में आ रही है। बच्चों, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। आइए वो तैंतीस व्यंजन जाने। क, ख, ग, घ, ड, च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। इनका बारे में अभ्यास आप पहले की कक्षाओं में भी कर चुके होंगे। इसके अतिरिक्त और भी व्यंजन होते हैं जो अतिरिक्त व्यंजन कहलाते हैं, जो ड, ढ होते हैं। ड, ढ का उच्चारण ड, ढ से भिन्न होता है, इसके नीचे बिंदु लगा दिया जाता है। इसे नीचे दिए गए शब्दों का उच्चारण करके समझा जा सकता है। जैसे ड ड से शब्द बना डाल, डायरी, डोर और ड जिसके नीचे बिंदु लगा होता है। इससे कोई भी शब्द शुरू नहीं होता। ये तो या तो शब्द के बीच में आते हैं या अंत में आते हैं। जैसे शब्द बनता है लड़का, लड़ाई, पेड़, इनके नीचे ड के नीचे बिंदु लगाई जाती है। दूसरा होता है ढ। ढ से भी शब्द की शुरुआत होती है, जैसे ढाल, ढोल, ढकना। लेकिन ढ जिसके नीचे बिंदु लगता है उससे भी शब्द की शुरुआत नहीं होती। ये भी शब्द के बीच में या अंत में ही आता है। जैसे शब्द पढ़ना, चढ़ना, बूढ़ा, इसके नीचे ढ के नीचे बिंदु लगाते हैं। बच्चों, निम्नलिखित चार वर्ण संयुक्त व्यंजन माने जाते हैं। चार संयुक्त व्यंजन होते हैं जो दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं। जैसे क और श के मेल से बना श, शब्द बना कक्षा, क्षमा। त और र के मेल से बना संयुक्त व्यंजन है त्र, शब्द है त्रिशूल, मित्र। और ज और य के मेल से बना संयुक्त व्यंजन है ज्ञ, ज्ञान, विज्ञान इसके शब्द है। श और र से मेल से बना श्र, शब्द है श्रम, श्रवण। ये चार हमारे संयुक्त व्यंजन है। अब जानेंगे हम कुछ विशेष बात। बच्चों, ज्ञ का उच्चारण आधा ग और य के रूप में प्रचलित है। इनके अलावा क, ख, ग, ज और फ ध्वनियां फारसी लिपि से हिंदी में आई हैं, अर्थात इसके नीचे नुक्ता लगा होता है। इनका उच्चारण हिंदी की क, ख, ग, ज और फ ध्वनि व्यंजनों से भिन्न होता है, जैसे कफन, खत, कागज, जमीन आदि। अर्थात नुक्ते का इसमें आपको उच्चारण करना होता है। ऐसे शब्दों में फारसी ध्वनियों का प्रयोग देखा जा सकता है। आइए अब अयोगवाह जान लें। बच्चों, स्वर और व्यंजन वर्णों के अतिरिक्त हिंदी वर्णमाला में अ अनुस्वार, अंग अनुनासिक और अह विसर्ग को भी शामिल किया जाता है। इन्हें स्वरों के बाद प्रयुक्त किया जाता है। ये स्वरों या उनकी मात्राओं के बाद आते हैं। इन्हें अयोगवाह कहते हैं। इनकी गिनती ना तो स्वरों में की जाती है और ना ही व्यंजनों में है। अनुस्वार को वर्ण के ऊपर बिंदु के रूप में लिखा जाता है। उदाहरण के लिए अंगूर के ऊपर बिंदु आती है, तो ये क्या है? अनुस्वार। कंस, गंगा अनुस्वार के उदाहरण है। इसी तरह अनुनासिक के साथ ध्वनि का जो प्रयोग किया जाता है वो अनुनासिक की नाक की सहायता से बोला जाता है। अर्थात अनुनासिक को बोलने के लिए नाक और मुख यानी गले का दोनों का सहारा लेना होता है।
अनुनासिक वर्णों के ऊपर चंद्र बिंदु लगाया जाता है, जैसे चाँद, दांत, इनके ऊपर चंद्र बिंदु आता है। इन दोनों का भेद इस प्रकार है, अर्थात अनुस्वार और अनुनासिक का भेद अलग है। जैसे हंस हंस का उच्चारण हम बिंदु के रूप में करते हैं और इसका उच्चारण करने के लिए केवल नासिका यानी कि नाक का प्रयोग किया जाता है। जैसे आज मैंने तालाब के पास हंस देखे, हंस यानी कि तैरने वाला पक्षी। और हंस हंस का उच्चारण चंद्र बिंदु होगा और उसका उच्चारण नासिका और गले से होगा। जैसे इसका वाक्य बनेगा, चुटकुला सुनकर रंजना हंस पड़ी। अब जानेंगे विसर्ग। विसर्ग दो बिंदुओं के रूप में आता है शब्द के अंत में और इसका उच्चारण हल्के ह की तरह होता है। इसे विसर्ग कहते हैं। इसका उच्चारण हल्के ह की भांति होता है। इसका चिन्ह दो बिंदु है, जैसे प्रातः, पुनः आदि। इस तरह कई शब्द होते हैं। ये वे शब्द हैं जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में आए हैं। आइए अब बढ़ते हैं स्वरों के भेद की ओर। तो बच्चों, स्वरों को मुख्य रूप से दो वर्गों में बांटा गया है, ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर। तो पढ़ते हैं सबसे पहले ह्रस्व स्वर के बारे में। जिन स्वरों के उच्चारण में कम से कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। ये संख्या में चार होते हैं, अ, इ, उ, री। देखिए कितनी जल्दी जल्दी बोल दिया हमने, तो इसीलिए इन्हें ह्रस्व स्वर कहा जाता है। इन्हें मूल स्वर माना जाता है। ह्रस्व स्वर की रचना किसी अन्य स्वर के योग से नहीं होती। अब दूसरा है स्वर का भेद, दीर्घ स्वर। जिन स्वरों का उच्चारण करते समय ह्रस्व स्वर से दो गुना समय अधिक लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। दीर्घ स्वरों की रचना दो ह्रस्व स्वरों के योग या संधि से होती है, अर्थात उनके मिलने से होती है। इस कारण इन्हें संधि स्वर या संयुक्त स्वर भी कहते हैं। इनकी संख्या सात होती है। जैसे और अ के मेल से आ दीर्घ स्वर बना, छोटे ऊ के दोनों मेल से बड़ा ऊ बना, और ए के मेल से अय बना, और ओ के मेल से औ बनता है। ई ई के मेल से बड़ी ई बन जाती है, अ छोटी ई और बड़ी ई के मेल से अय बनता है, अ उ और बड़ा ऊ के मेल से ओ बन जाता है। तो बच्चों, अंग और अह का उच्चारण भी दीर्घ स्वरों की भांति किया जाता है, अर्थात इसका उच्चारण करने के लिए थोड़ा सा खिंचाव देना होता है। कुछ समय पहले तक ह्रस्व और दीर्घ के अलावा स्वरों का तीसरा भेद भी माना जाता था, जिसे प्लुत स्वर कहते हैं। उसका उच्चारण करने में ह्रस्व स्वर की अपेक्षा तीन गुना समय लगता था। इसे प्रकट करने के लिए स्वर के आगे हिंदी का तीन अंक।
तीन अंक लिखा जाता था, जैसे ओम उच्चारण करते हुए हमें कितना समय लगा, इसलिए इसे प्लुप्त स्वर कहा जाता है। प्राय संबोधन या दूर से पुकारने के लिए प्लुप्त स्वरों का प्रयोग होता था, किंतु अब लिखने में प्लुप्त स्वर का प्रयोग लुप्त हो चुका है, लुप्त यानी कि गायब हो चुका है। तो बच्चों, व्यंजनों के साथ स्वर का योग अधिकतर मात्राओं यानी स्वर चिन्हों के रूप में किया जाता है। स्वरों के मात्रा चिन्ह और उनका प्रयोग इस प्रकार है, जैसे अ की कोई मात्रा नहीं होती, जैसे शब्द है कल, इसमें कोई मात्रा नहीं आ रही। आ की मात्रा एक डंडे के रूप में दर्शाई जाती है, शब्द बना नाग। छोटी की मात्रा व्यंजन के आगे से लगती है, शब्द बना विष। बड़ी की मात्रा व्यंजन के पीछे से आती है, शब्द है जीत। छोटे उ की मात्रा व्यंजन के नीचे से, जैसे कुल। और बड़े उ की मात्रा भी वर्ण के नीचे से आती है, जैसे शब्द है भूल। री की मात्रा भी वर्ण के नीचे से आती है, शब्द है कृपा, री का उच्चारण होता है इसमें। ए की मात्रा शिरोरेखा के ऊपर एक मात्रा के रूप में आती है, शब्द है शेर। ऐ की मात्रा भी शिरोरेखा के ऊपर दो मात्रा के रूप में आती है और शब्द बनता है बैर। ओ की मात्रा एक डंडा और शिरोरेखा के ऊपर एक मात्रा के रूप में दर्शाई जाती है, शब्द है मोर। औ की मात्रा डंडा और शिरोरेखा के ऊपर दो मात्रा के रूप में दर्शाई जाती है, शब्द बनेगा इससे कौवा। अंग की मात्रा बिंदु के रूप में आती है शिरोरेखा के ऊपर, शब्द है गंगा। और अनुस्वार यानी चंद्र बिंदु का प्रयोग भी व्यंजन के ऊपर, शिरोरेखा के ऊपर होता है, शब्द है हंसी। और विसर्ग दो बिंदुओं के रूप में दर्शाया जाता है, शब्द के अंत में शब्द आता है नमः, उच्चारण ह की तरह होगा इसका। अच्छा, ध्यान देने योग्य है कि ए स्वर के ऊपर कोई मात्रा नहीं लगाई जाती, परंतु व्यंजन के साथ ए का संयोग होने पर उस व्यंजन के ऊपर ए की मात्रा चिन्ह के रूप में एक मात्रा के रूप में लगाई जाती है। जैसे एक स्वर ए पर कोई मात्रा नहीं लगाई जाती और शब्द है शेर, सेब। श और स व्यंजन के ऊपर एक मात्रा लगाई जाती है। इसी प्रकार आय स्वर के ऊपर एक मात्रा लगाई जाती है, परंतु व्यंजन के साथ ए का संयोग होने पर उसके लिए दो मात्राएं लगाई जाती है। जैसे ऐसा स्वर ऐ पर एक मात्रा लगाई जाती है। जैसा जौ व्यंजन के साथ ऐ स्वर का प्रयोग होने पर जौ पर दो मात्राएं देखी जा सकती हैं। बच्चों, र व्यंजन के साथ उ और ऊ का योग इस प्रकार होता है। जैसे र के साथ छोटे उ का प्रयोग उसके बीच में होता है, जैसे रु शब्द बना रुपया रुमाल। र के साथ बड़ा उ भी रू उच्चारण के रूप में होगा और बीच में लगाई जाएगी मात्रा। शब्द है रूप रूखा। चलिए बढ़ते हैं अब व्यंजनों के भेद की ओर। बच्चों, व्यंजनों को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा जाता है।
स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तो सबसे पहले पढ़ते हैं स्पर्श व्यंजन के बारे में। बच्चों, क से म तक 25 व्यंजन स्पर्श व्यंजन माने जाते हैं, जिन्हें निम्नलिखित पाँच वर्गों में विभक्त किया गया है। पहला है क वर्ग, इसमें आते हैं क, ख, ग, घ, ड। अगला है च वर्ग, इसमें आते हैं च, छ, ज, झ, य। फिर आता है ट वर्ग, इसमें आते हैं ट, ठ, ड, ढ, ण। फिर आता है त वर्ग, इसमें आते हैं त, थ, द, ध, न। और है फिर अगला प वर्ग, इसमें आता है प, फ, ब, भ, म। ये हैं 25 आपके स्पर्श व्यंजन। तो बच्चों, ऊपर दिए गए पांच पांच व्यंजन वर्णों के पहले वर्ण के आधार पर प्रत्येक वर्ण का नाम क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग कर दिया गया है। व्यंजनों के क्रम को सरलतापूर्वक याद करने के लिए हर वर्ग के प्रथम वर्ण को लेकर कचट तप सूत्र बना सकते हैं। तो ऊपर दिए गए व्यंजनों का उच्चारण करते समय श्वास वायु मुख के आंतरिक अंगों जैसे कंठ, तालु, मुद्रा, दंत और ओष्ठ का स्पर्श करती है। इस कारण इन वर्णों को स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। अर्थात मुंह के कई भागों को छूती है, इसीलिए छूना यानी कि स्पर्श करना, इसीलिए ये स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। दूसरे तरह के व्यंजन होते हैं अंतस्थ व्यंजन। ये चार होते हैं जो हैं य, र, ल, व। तो ऊपर लिखे इन चार व्यंजन वर्णों का उच्चारण करते समय श्वास वायु मुख के अंदर ही स्थिर रहती है, अर्थात हमारी श्वास वायु अंदर ही होती है। इनका उच्चारण करते समय वायु की रुकावट कम मात्रा में होती है, इसीलिए इन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। तीसरा है ऊष्म व्यंजन। ये भी चार होते हैं, जैसे श, श, स, ह। ऊष्म व्यंजनों का उच्चारण करते समय श्वास वायु रगड़ खाती हुई मुख से बाहर निकलती है। इससे ऊष्मा यानी कि गर्मी पैदा होती है। इस कारण इन वर्णों को ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। बच्चों, आजकल लिखते समय प्रत्येक वर्ग के पांचवें व्यंजन ड, य, ण, न और म के स्थान पर सीधे अनुस्वार का प्रयोग किया जाने लगा है। अनुस्वार यानी कि ऊपर बिंदु लगाया जाता है इनके जगह पर। जैसे गंगा के स्थान पर गंगा, ड ना लगा के ऊपर बिंदु, चंचल य की जगह पर बिंदु, चंचल, दंड में अणो ना लगा के ऊपर बिंदु, मंद में आधा नौ ना लिख के मौके ऊपर बिंदु लगा देते हैं। तो इसका संबंध होता है सीधा पांचवें वर्ण से, जिसको बिंदु के रूप में दर्शाया जाता है। चलिए अब जाने संयुक्त व्यंजन क्या है।
बच्चों, दो विभिन्न व्यंजनों के योग से संयुक्त व्यंजन बनते हैं, अर्थात दो अलग अलग व्यंजन मिलते हैं और संयुक्त व्यंजन बन जाते थे। जैसे क और श से श, त और र से त्र, ज और य से ज्ञ और श और र से श्र बनता है। इन्हें हिंदी वर्णमाला में ऊष्म वर्णों के बाद लिखा जाता है, पर इनमें अतिरिक्त अन्य वर्णों का योग भी बहुतायत होता किया जाता है, अर्थात बहुत मात्रा में किया जाता है। संयुक्त व्यंजनों के कुछ अतिरिक्त उदाहरण इस प्रकार है, जैसे क और त से बनता है आधा क और त, शब्द बना रक्त, युक्त, मुक्त। प और त से प्राप्त, गुप्त, सप्ताह, इसमें प्रथम वर्ण होता है आधा और दूसरा पूरा होता है। क और य से आधा क और य बना, शब्द बना वाक्य, क्यारी, शाक्य। त और नौ से आधा त और नौ, जैसे पत्नी, प्रयत्न, रत्न। प और य से आधा प और य, शब्द बना प्यार, प्यास, प्याला। ऐसे ही स और व से आधा स और व बना, जैसे स्वर्ग, स्वागत, स्वभाव। त और य से जैसे आधा त और य, शब्द बनेगा सत्य, अत्यंत, अत्याचार। इसी प्रकार अन्य अनेक संयुक्त व्यंजनों के उदाहरण दिए जा रहे हैं। आप भी और भी कई शब्दों को बना सकते हैं जो संयुक्त व्यंजन होते हैं। चलिए अब पढ़ें द्वित्व व्यंजन क्या है। द्वित्व यानी कि दो। जब एक ही व्यंजन ध्वनि अपने समान किसी अन्य व्यंजन से मिलती है, अर्थात दो समान व्यंजन आपस में मिलते हैं, तो उसे द्वितीय व्यंजन कहते हैं। जैसे पक्का, सच्चा, गन्ना, पत्ता, सज्जन। इसमें दोनों ही व्यंजन एक जैसे आ रहे हैं, जैसे पक्का में आधा क और पूरा क, दोनों एक ही व्यंजन है, एक आधा और एक पूरा। ये होते हैं द्वित्व व्यंजन। बच्चों, हलंत चिन्ह युक्त संयुक्त व्यंजन के साथ इ की मात्रा इ ध्वनित व्यंजन से पहले लगाई जाती है, जैसे बुद्धि, द्वितीय, चिन्हित आदि। और स्वरहीन र, जिसमें र स्वरहीन हो, स्वर नहीं है उसके अंदर, अगले वर्ण के ऊपर रेफ के रूप में लगाया जाता है, जैसे कर्म, तर्क, आर्य, कार्य, अर्थात इसमें र में स्वर नहीं है। स्वरहीन व्यंजन के बाद र का योग इस प्रकार होता है, जैसे क के साथ र लगाएंगे तो क्र, क्रमशः, चक्र, पराक्रम। ग के साथ र होगा तो ग्र, ग्रहण, अग्रज, ग्राम आदि। प के साथ र होगा तो प्र, प्राण, प्रथम, प्रकाश आदि। स के साथ र होगा तो स्त्र, स्रोत, स्राव आदि। द के साथ अगर र होगा तो द्रव्य, चंद्र, समुद्र आदि शब्द बनेंगे। तो बच्चों, ट, ठ, ड, ढ के साथ र का संयोग निर्दिष्ट वर्णों के नीचे इस तरह लगाया जाता है, जैसे ट्रेन, ट्राम, ड्रम, ड्रामा आदि। ये ट, ठ, ड, ढ के नीचे ही र इस तरह लगाते हैं।
आइए आपके अभ्यास के लिए इस पाठ को दोहरा लेते हैं। वर्ण मुख से बोली जाने वाली ध्वनि का लिखित रूप है। यह भाषा की सबसे छोटी इकाई है, इसके खंड नहीं किए जा सकते। वर्णमाला के दो अंग हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर वे ध्वनियाँ हैं जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से बिना किसी वर्ण की सहायता लिए किया जाता है। स्वर ग्यारह होते हैं। व्यंजन वे ध्वनियाँ हैं जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता है। क से ह तक तैंतीस व्यंजन होते हैं। ड, ढ अतिरिक्त वर्ण माने जाते हैं और श, त्र, ज्ञ, श संयुक्त व्यंजन है। क, ख, ग, ज, फ ध्वनियाँ हिंदी में फारसी से आई हैं। अंग अनुस्वार और अह विसर्ग को अयोगवाह कहा जाता है, जो ना तो स्वर माने जाते हैं और ना व्यंजन। इनके साथ अनुनासिक वर्ण का प्रयोग किया जाता है। अनुनासिक यानी कि चंद्रबिंदु। अनुनासिक वर्ण के ऊपर चंद्रबिंदु लगाया जाता है, जैसे मुंह, हंसी, आंख आदि। स्वर दो प्रकार के होते हैं, ह्रस्व और दीर्घ। व्यंजन के साथ स्वरों का योग मात्रा चिन्हों के रूप में होता है। व्यंजन तीन प्रकार के होते हैं, स्पर्श, अंतस्थ और ऊष्म। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग स्पर्श व्यंजन है। य, र, ल, व अंतस्थ और श, श, स, ह ऊष्म व्यंजन है। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों ये पाठ आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।